आसमान में उड़ने वाला जहाज आज जमीन पे चल नहीं सकता। ये वक्त वक्त की बात है। काफी लोग ये वीडियो देखकर परेशान है कि कोई हादसा हुआ, क्योंकि एक साथ तीन सऊदी एयरलाइंस को ट्रक पे लोड करके ले जाया जा रहा है। जिधर से भी ये गुजर रहा है गाड़ी, लोग देखकर परेशान है क्या हुआ, कहीं कोई हादसा हो गया है। उसके बाद सऊदी अरब की कुछ अपडेट शेयर करना चाहूंगा। जो लोग भी यहाँ पे भागकर काम करते हैं, जिनके ऊपर हुरूप लगा हुआ है, क्योंकि चेकिंग बहुत ज़्यादा कर दिया गया है। उसके बाद जिन लोगों के ऊपर कोई फ़ाइन है उन लोगों का फ़ाइन माफ़ हो रहा है और ये टाइम बिल्कुल करीब आ चुका है। उसके बाद अब फ़ाइन माफ़ नहीं होगा, यानी फिफ्टी परसेंट फ़ाइन माफ़ हो रहा था, अब इसका टाइम करीब आ चुका है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, इस वीडियो को आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा, टिकटॉक पे, फेसबुक पे, हर जगह ये वायरल है, क्योंकि एक साथ में तीन तीन सऊदी एयरलाइंस को गाड़ी पे लोड करके ले जाया जा रहा है। ट्रैफिक का भी मसला आया और काफ़ी जगह रोड क्रॉस कर दिया, यानी बंद कर दिया गया उसको निकालने के लिए। मैं आपको बताना चाहूँगा, jeddah से riyadh लाया गया है तीन सऊदी एयरलाइंस को और ये रिटायर हो गया है। और रिटायर होने के बाद हो सकता था अगर सही होता तो डायरेक्ट riyadh airport पे इसको उतारा जाता और वहीं से इसको ले जाया जाता। डायरेक्ट इसको riyadh लाया गया है और क्यों लाया गया है ये भी एक सोचने वाली बात है, क्योंकि आपको पता होगा riyadh सीजन स्टार्ट होने वाला है, जिसे मौसम riyadh कहते हैं, और पूरी दुनिया से डांसर को, कलाकार को, फाइटर को, यानी बॉक्सिंग को, हर चीज़ को इस, इस riyadh season में दिखाया जाता है। तो इस साल कुछ नया किया गया है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से और तीन सऊदी एयरलाइंस को यहाँ पे लाया गया है और उसमें रेस्टोरेंट, कैफ़े, कोई भी मार्केट, दुकान खोला जाएगा ताकि लोगों का ध्यान और भी इधर आ जाए और riyadh season में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आ सके। इसलिए पूरी सोशल मीडिया पे इसको घुमाया गया है, वायरल किया गया है ताकि लोग समझे कि इसमें क्या होगा। उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा, इस हफ्ते में तेईस हज़ार आठ सौ इकहत्तर लोगों को गिरफ्तार किया गया है। जो लोग भी सऊदी अरब में भागकर काम करते हैं, जिनके ऊपर हुरूब है, या जो लोग भी बॉर्डर क्रॉस करके काम करते हैं, इधर घुस जाते हैं, तो ऐसे लोगों को तेईस हज़ार आठ सौ इकहत्तर लोग गिरफ्तार हुए हैं। उसके बाद छः महीने का जो टाइम दिया गया था सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, और फिर से इसको अपडेट दिया गया है कि जिनके ऊपर ट्रैफिक वायलेशन है, यानी गाड़ी से जुड़ा हुआ कोई भी फाइन है, तो आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और उस डिस्काउंट का जो टाइम है बिल्कुल करीब आ चुका है। छः महीने का टाइम दिया गया था, काफ़ी लोगों ने भरा, तो आप लोग दसवां महीना अठारह तारीख तक भर सकते हैं, तो आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जो लोग भी ट्रैफिक वायलेशन है, जिनके ऊपर पहले से फाइन है, उन लोगों के लिए ये छूट है, यानी जिनका फाइन पहले से है उन लोगों के लिए छूट है। तो अगर आपको जानकारी अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो Hi Saddam चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले।